नमस्कार S.T. योगी में आपका स्वागत है मैं हूँ आचारियासिस डिंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में देनिक रासी फलकी दर्सकों सुरू करने से पहले खास अपील अभी तक अगर आपने हमारे सेनर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें लाइक भी करें और अपने मित्रों को सेल भी करें 24 डिसंबर राशी मेश ओवरव्यू आज आपका दिल और दिमाग दोनों ही पूरी मस्ती में रहेंगे आपका मन काम में बिलकुल नहीं लगेगा आप शायद अपनी जिम्मेदारियां भी ठीक से ना निभा पाएं मौज मस्ती करना गलत नहीं है लेकिन आपको इसके साथ अपनी जिम्मेदारियों का भी ध्या आज आप अपने रिष्टों को रोमैंस से भरपूर पाएंगे, जबकि आप एक लंबे समय से साथ साथ हैं, बच्चों एवं माता-पिता की उपस्ति के बावजूद भी आज आप कुछ खास नयापन पाएंगे, ये आपके रिष्टों की गर्माहट का एक अच्छा सूचक ह इसे प्रकट करने से न हिचक चाएं आपकी नौकरी बदलने की सोच आज सत्य में परणित हो सकती है, इससे आपको लंबे समय से चले आ रहे मानसिक दबाव से मुक्ति मिल सकेगी नवीन प्रकल्प वह अवसर सामने अवश्य हैं, लेकिन आपको अपनी प्रतिभातों सामने लानी ही होगी, इसी तरीके से आप अपने भविश्य को सुख़द बना सकेंगे जमीन जायदाद बेचने के लिए यह दिन शुब है, इसलिए अगर आप कोई जमीन खरीदना या बेचना चाहते हैं, तो यह दिन आपके लिए लाबकारी है आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपने सभी जमीन संबंधित कागजात ध्यान पूर्वक जाच लिये हैं, क्योंकि सिर्फ एक मंगलकारी दिन आपको इतने बड़े लेंदेन में भूल चुक होने से नहीं बचा सकता उर्जा कास्तर ज्यादा होने की वजह से आप अपना काम एक ही पल में खत्म कर सकते हैं, आध्यात्म की मदद से आप तनाव और भावनात्मक विकारों से बच सकते हैं, आप ठकावट भी महसूस कर सकते हैं, इसलिए सावधान रहें आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा ताकि कोई भी बिमारी आपके पास न भटके आज आपका मन करेगा कि आप घर और ओफिस से बाहर निकल कर प्रकृति का आनंद लें, आप अपने तनाव को खत्म करके अपने दिमाग को शांत करना चाहते हैं, इसके लिए आप अपने परिबार के साथ किसी बाग बागीचे में घुमने जा सकते हैं, और वहां बैठ कर गपे मार सकते हैं, आज का दिन आराम करने के लिए अच्छा है, आज अपने साथी से मिलने के लिए उस तरह से तयार हो जाएं, जैसे कि कुछ समय से रोज मर्रा की घरेलू दिन चर्या के कारण संभव नहीं हो पाया, बहुत लंबे अंतराल के बाद आज का दिन रोमैंस एवं प्रेम से परिपूर्ण दिन होगा, आज का दिन विद्यार्थियों के लिए शुब है, आपको आत्म विश्वास भरा हुआ मानस लेकर स्वयम पर यकीन करना चाहिए, आपका डर इस नीव को कच्चा कर देगा, इसलिए अपना श्रेष्ट प्रदर्शन करें, 24 दिसंबर, राशी ब्रिश, फाइनांस, अंतरराष्ट्रिय लेन देन और अंतरराष्ट्रिय बाजार से जुड़े व्यवसाईयों के लिए आज लाबगारी दिन है, इस मौके का फायदा उठाएं और जहां तक संभवो अपना व्यापार बढ़ाएं, 24 दिसंबर, राशी ब्रिश, हेल्थ, आज आपको पाचन में परेशानी हो सकती है, सिर्फ अच्छा, साथ और स्वस्त भोजन लें, इससे आप अच्छा महसूस करेंगे, कोशिश करें कि आप आज तनाव से दूर रहें, क्योंकि इससे आपको पाचन क्रिया में परेशानी हो सकती है, शराब से भी दूर रहें 24 दिसंबर, राशी मिथुन, ओवर्विव आज का दिन खूब मजा करने का है, इसका पूरा लाब उठाएं इस समय आपको अपनी रोज की दिन चरिया से चुट्टी लेनी चाहिए आप अपने प्रियजनों के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं अगर अभी आपने घूमने जाने के बारे में नहीं सोचा है तो अब सोच लें और किसी पिकनिक का आयोजन करें 24 दिसंबर, राशी मिथुन, रोमैंस आज आपके रोमैंस के सितारे आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं आप अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने या डिनर के लिए निकल सकते हैं ऐसे काम आपको आज खुछ रखेंगे रोमैंस की दुनिया में कोई भी कदम आगे बढ़ाने से आज बचें 24 दिसंबर, राशी मिथुन, करियर आज सफलता की इच्छा के कारण आप थोड़ा सा खत्रा मोल लेने को भी तयार रहेंगे अच्छी बात ये है कि आपका विश्वास इसमें आपकी मदद करेगा चोटी सी असफलता भी आपको कुछ ना कुछ सिखा सकेगी अगर कोई परेशानी बड़ी दिखे तो भी घबराएं नहीं उसे भी हल करने की कोशिश करें 24 दिसंबर, राशी मिथुन, फाइनांस विदेश से होने वाले लेन देन या साजे के काम से अच्छे लाब के संकेत हैं खासकर किसी विदेशी पार्टी से साजेदारी की सोच रहे हैं तो बातचीत के लिए यह बहुत बढ़िहा समय है जो लोग किसी यात्रा पर निकले हैं उन्हें अपने कारेक्रम में बदलाव भी करना पड़ सकता है क्योंकि इस दोरान उनके विवसाई में कोई नई प्रगती हो सकती है आप कोई नया काम भी शुरू कर सकते हैं जिससे आपकी संसा को अच्छे लाब मिलेंगे हो सकता है आज आप जुकाम या कोल्ड के शिकंजे में फास जाएं इसलिए धूल भरे वातावरन से दूर रहें अपनी सेहत को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए पत्ते वाली हरी सब्जियां और सिट्रस फल खाएं शोर वाले इलाके से दूर रहें क्योंकि आज आपको सरदर्द बने रहने की संभावना है आज शायद आपको अपनी संप्रेशन कला का प्रयोग करके अपने आसपास के लोगों के बीच चल रहे तनाव को कम करना होगा आप उस जगडे का हिस्सा तो नहीं होंगे लेकिन सुला कराने के लिए आपको एक बिचॉलिये के रूप में बुलाया जा सकता है आप किसी की तरफदारी न करते हुए सच का साथ देंगे इससे आपके सहकर्मी आपसे बहुत प्रभावित होंगे आज अपने साथी के साथ समय बिताएंगे वो पिछले कुछ समय की बोरियत से छुटकारा पालेंगे यही अपने साथी के प्रती प्रेम प्रदर्शित करने वह बदले में प्रेम पाने का सही समय है 24. दिसंबर राशिकर्क, करियर यदि आपको किसी अच्छे काम की तलाश है तब आज का दिन इसके लिए शुब है आप कुछ अच्छे साक्षातकार देंगे इन में से कोई एक साक्षातकार आपके लिए नौकरी का पत आसान कर सकता है आईटी के प्रोजेक्टों पर काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन समय पर काम पूरा करने वाला होगा 24. दिसंबर राशिकर्क, फाइन्स यदि किराएं के घर में रह रही हैं तो आज अपने सपनों का घर खरीदने के लिए खोजबीन शुरू कर दें इस दिशा में आज की कोशिश से अच्छे नतीजे मिलेंगे आप पाएंगे कि जैसा घर ढूंड रहे थे वो मिल गया या कम से कम इतना तो हो गया कि घर के लिए जरूरी पैसे का इंतिजाम हो गया आज का दिन मंगल मैं हो ध्यान रहे आज कुछ भी काम करते समय आप लाबरवाही ना बढ़तें वरना खुद को चोट भी लग सकती है ऐसा समय चल रहा है जिसमें कोई दुरघटना होने की संभावना है बहतर होगा कि आप सावधानी वरतें ताकि आप खुद को चोट लगने से रोक पाएं ध्यान रहे कि आप जो भी काम करें बेहद सावधानी से करें और खुद को बिजली या फिर सडक दुरघटना से दूर रखें आज आप अपने अधूरे सपनों को लेकर कुछ निराशा सी महसूस करेंगे निराशा में समय व्यर्थ ना गवाएं बलकि ये सोचें कि आप किस तरह से अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं अगर आप सही तरीके से और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ें तो अवश्य ही सफल हो पाएंगे आज आप रंगीले मूड में होंगे और आपकी किसी आसपास के विक्ती से मुलाकात होगी हलका फुलका रोमैंस करना हानिकारक नहीं पर इसको लेकर गंभीर ना हो अकेले विक्ती के लिए आज का दिन अनुकूल नहीं अगर बात आगे बढ़ती दिख रही है तो उसे आप दिल पर न लें और यथार्थवादी बनें आज आपको नौकरी का वो प्रस्ताव मिलेगा जिसका विचार लंबे समय से आपके वन में चल रहा था ये प्रस्ताव आपके सामने राहत के समान भी हो सकता है क्योंकि आप नई नौकरी तलाश रही है नौकरी बदलते समय ये सोचें कि ये बदलाव आपके लिए सही है या नहीं दीरगावधी के लक्षों की ओर ध्यान दें आप पिछले कुछ दिनों में कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं शायद कोई नई कार या बाइक तो आज ये खरीदारी करने का शुब दिन है आर्थिक मामले में आज का दिन आपके अनकूल है तो आज अपनी कार या बाइक के सही मॉडल का चुनाव कर ही लें अगर आप अच्छी तैराकी नहीं जानते तो कोशिश करें कि आप गहरे पानी से दूर रहें आज आपके साथ पानी से संबंधित कोई घट ना घट सकती है किसी गहरे तालाब या सरोवर से दूर ही रहें वरना आप मुश्किल में पढ़ सकते हैं बाद में पच्टाने से अच्छा होगा कि आप पहले ही खुद को सुरक्षित रखें अजीब और अपरिभाशित सा डर आज आपको परेशान कर सकता है बिना किसी कारण डरने की जरूरत नहीं है और ना ही बेकार में परेशान होने की जरूरत है इस डर की कोई वजह नहीं है 24 दिसंबर राशिक कन्या, रुमैन्स आप किसी के साथ वैवाहिक संबन्ध स्तापित करने से पूर्व भली प्रकार सोच विचार कर लें विवाह होने पर आपको अपने साथी की भावनाओं और इच्छाओं पर खरावतरना होगा। इसलिए ये महत्वपूर्ण निरने भली प्रकार सोच कर ही लें। 24 दिसंबर राशी कन्या करियर आज आप आत्म परीक्षन की स्थिती में रहेंगे। आप सोचेंगे कि आप कितनी दूर आ चुके हैं, कितनी दूर और जाना है और आगे रास्ते में आपको और क्या मिल सकता है। इससे भविश्य में आपको अपने करियर को आगे बढ़ाने म 24 दिसंबर राशिकन्या फाइनाज आज आपके लिए फाइदे का दिन है आपको लगेगा कि आज आपकी सभी व्यावसाई की उजनाएं काम कर रही है आज किसी नए काम का जोखिम ले सकते हैं आप इसके लिए किसी से सलाह लेने की सोच रही है तो पहले निश्चिन्त हो जाईए कि जिससे सलाह ले रही है वह इस काम के लिए एकदम ठीक है या नहीं 24 दिसंबर राशिकन्या हेल्थ किसी भी शारिदिक परेशानी का कारण धूने और अगर जरूरत हो तो डॉक्टरी सलाह भी ले स्वयम उपचार से आपकी तबियत में सुधार होगा आप बिमारी के कारण का पता लगाएं अन्यता वो फिर से उभर सकती है 24 दिसंबर राशितुला ओवरव्यू आज कोई बड़ा आपको ऐसी सलाह दे सकता है जो जिन्दगी में आपके काम आए आप सलाह के लिए किसी को ढूंड भी नहीं रहे थे लेकिन फिर भी अच्छानक से आपको लाबकारी सलाह मिल जाएगी इस सलाह के लिए सलाहकार को अवश्य धन्यवाद करें 24 दिसंबर राशितुला रोमैंस आज आपका एक निराशा पूंड संबंध तूट सकता है इसे रोकने के लिए आवश्यक है कि आपस में बात चीत करें खुल कर अपने दिल की बात अपने साथी से करें 24 दिसंबर राशितुला करियर आज वो दिन है जबकि आपको अपने कारियाले में अपने से ज्यादा क्रमता वाले करमचारियों को ट्रेनिंग के लिए चुनना होगा अगर आपके करमचारियों को आपकी ओर से प्रोचसाहन और प्रशंसा मिलेगी तो वे आप से और अधिक वफादारी करेंगे इसलिए आप अपने सबसे अच्छे कर्मचारियों को ये जरूर बताएं कि वो आपके लिए कितना माइने रखते हैं इससे आने वाले समय में आपको बहुत लाब होगा इन दिनों आपके खर्चे खूब बढ़े हुए हैं इसलिए खर्चे और आर्थिक स्थिती को लेकर थोड़ा व्यावारिक बनिये जब तक बहुत जरूरी ना हो जाए कोई भी चीज उधार ना खरीदें वैसे बाजार की कई आकरशक चीज़ें आपको लुभाएंगी लेकिन खरीदिये वही जो आपके लिए नितांत जरूरी हो ध्यान रखें क्रडिट कार्ड आसानी से मिल जाते हैं लेकिन जब इसके बिल के भुगतान की बारे आती है तो दिल बैठने लगता है आज आप महसूस करेंगे कि तनाव का स्तर बढ़ रहा है और उर्जा कम हो रही है आप किसी भी अंचाही खबर से तनाव को बढ़ने न दें आप ठंडा दिमाग रखें और ज्यादा तनाव न लें थोड़ा योग और आराम करें तभी आप अच्छा फल प्राप्ट कर सकेंगे अगर आज आपको मदद की जरूरत पड़ी तो आज आपके मित्र वरिष्टेदार पीछे नहीं हटेंगे आज अपनों के सहयोग से आप अपनी समस्या आसानी से हल कर लेंगे ये समय उनको ये बताने का भी है कि उनका सहयोग आपके लिए कितना महतुपूर्ण है अपना प्यार जताने में बिलकुल संकोच ना करें आज अपने रोमैंटिक जीवन में कठिनाईयों को उत्पन्न न होने दें आपके वो आपके साथी या आपके माता-पिता के बीच मन मुटाव हो सकता है गलत फहिमी छूटी सी बात से शुरू होकर घर का चैन खराब कर सकती है अपने वो अपने जीवन साथी के बीच में संबंध सामान्य करने का प्रयास करें आज ओफिस से बाहर निकल कर आपको लोगों से मिलना चाहिए या फिर किसी सेमिनार में जाना चाहिए जिससे आपको नवीन तम तकनीक की जानकारी हासिल हो सके अपने क्षेत्र में आपको लोगों से अपने संबंध बनाने की कोशिश करनी चाहिए लोगों से दिल खोल कर मिलें तथा उन से अपने बारे में चर्चा करने में ना हिच किचायें 24. December राशिवरिष्चिक Finance अपने खर्चों पर नियंतरन लगाएं सिर्फ खरीदना है इसलिए खर्चते रहने की बात को काबु में लाएं आज आपको ये भी लगता है कि आपके पास कुछ धन है जिसे खर्च करना जरूरी है और आप खरीदारी पर निकल पड़ेंगे आज का दिन स्वयम के विशे में विचार करने का है यदि आप अपने लिए कुछ करना ही चाहते हैं तब अपने दोस्तों के साथ समय बिताते हुए संतुलित खरीदारी कीजिए आज आप अपनी जीवन शहली से गंदे और अस्वस्त विकारों को निकाल फेंकें अगर आप धूमरबान करते हैं तो आज उसे छोड़ने का उचित समय है आज अपना ध्यान व्यायाम और स्वच्च खान पान पर केंद्रित करें आप इस हफते योग में समय बिताना चाह क्योंकि आप इस समय स्वास्ते को लेकर पूरी तरह जागरूख हैं आज आप मानसिक शान्ती पाना चाहेंगे शान्ती आपके भी तरही है उसे बाहर धूनने की बजाए अपने अंदर खोजें इसकी शुरुवात आप योग से कर सकते हैं इसके परिणाम से आपको बहुत खुशी होगी ना चाहते हुए भी आज आपका अपने साथी के साथ चुटपुट बातों पर मदभेध होगा आपको चाहिए कि बिना बात पर अपने साथी पर गुस्सा ना उतारें अपने उच्जद व्यवहार से आपसी गलत फेहियों को दूर करने का प्रयास करें आज आपको अपने परिवार की तरफ से कोई व्यावसाईक प्रस्ताव मिल सकता है जिसके बारे में आप विचार करेंगे सही तरीके से बनाई गई आपकी आर्थ क्योजना को आज अच्छा लाब मिलने वाला है अपने बजट को बढ़िया से विवस्थित कीजिए, इससे आपका पैसा सही धंग से उप्योग होगा और आपको इसका सही लाब भी मिलेगा, इससे आपका bank balance भी बढ़ेगा आज आपको allergy हो सकती है, इसलिए उप्युक्त दवाई अपने साथ रखें, कुछ सिरदर्ध हो सकता है, इसलिए समय निकाल कर आराम करें, आप फिर से अच्छा महसूस करेंगे आज आध्यात्म के प्रती आपकी भूख बढ़ेगी, आज आपको ये जानने की इच्छा होगी, कि आप किस दिशा की ओर बढ़ रहे हैं, इस राह पर चल कर आप खुद को सही माइने में समझ पाएंगे, आगे बढ़ें और अपनी सभी योगिताओं को उजागर करें आज आप अपने साथी को अपनी ओर अत्याधिक आकर्शित पाएंगे, इस आकर्शन का आनन्द उठाकर आपस में बाटें, आपका साथी इस प्यार के प्रदर्शन से सुख प्राप्त करेगा अगर आप किसी नई नौकरी की खबर सुनने को बेताब हैं, तो वो खबर आपको आज मिल सकती है, अपनी सोच सकारात्मक रखें बुरे समय का सामना करने के लिए हमें अच्छे विचारों की जरूरत होती है, जो की आपके पास हैं, इसके लिए आपको अपने सभी विकल्पों को ठीक से खंगाल लेना चाहिए आज आपको जमीन जायदाद व्यवसाइक प्रतिष्ठान आदी खरीदने से लाब हो सकता है, क्योंकि इस प्रकार का खरीदने बेचने का चलन आजकल व्यवहारिक हो गया है इस प्रकार के व्यवसाइ में अचानक लाब होने की संभावना बन सकती है, यदि आपके पास ऐसी किसी संपत्ति को खरीदने का अवज़र आ रहा है, तो आप उसे जल्दी खरीद लें आज आप लंबे अर्से से जमीन जायदाद भवन जैसी अचल संपत्ति का विज़्यापन देख रहे हों, तो देर ना करें, उसे जल्दी खरीद लें आज आपको सेहत को लेकर सावधानी बरतने और नियमित व्यायाम करने की आवशकता है ज्यादा मेहनत वाली व्यायाम करें ताकि आपका पसी ना निकले अपना ध्यान व्यायाम में लगाएं, इससे आप खुद को उरजावान महसूस करेंगे हो सकता है शुरुवात में आप ठकावट महसूस करें, मगर बाद में आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी सेहत बहतर हो रही है आज आप और आपके परिवार के लोगों के बीच छोटे मोटे जगड़े हो सकते हैं, जिनके कारण आप उदास हो जाएंगे लगता है आज सब लोग अच्छे मूड में नहीं हैं, इसलिए आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी अपनी भावनाओं को प्रकट करने में जरा भी ना हिचकें, इससे आप अपने रिष्टों को मजबूत बना पाएंगे आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे, जो वस्तुता आपसे छल कर रहा है, इससे बचें, इसका रिष्टा पहले ही किसी के साथ तूटा हुआ है आप इस बात को जानने में सफल होंगे, आज किसी नए रिष्टे को मत अपनाईए, थोड़ा समय लें, जल्दबाजी ना करें आज आपकी अपने सहकर्मियों से बहस हो सकती है, अगर आपके कार्यस्थल पर ऐसे लोग हैं, जो शान्ती बनाए नहीं रख सकते, तो कम से कम आप अपनी जुबान पर काबू रखें आज आप परिपक्वता दिखाएं, इससे आपको इज़त मिलेगी अपने काम में अपनी महारत के कारण आपको आज आर्थिक लाब की अच्छी खबर मिलेगी असल में आप अपनी नियोकता के लिए अच्छी कमाई करेंगे और बदले में वे आपको इसका इनाम देंगे करियर और आर्थिक मामले में ये आपके लिए उपलब्धी है, जिसके आप असली हकदार भी है, सब आपकी महनत से हुआ है, इसका लुट्फ उठाइए 24 दिसंबर, राशिकुम्ब, हेल्थ हाल ही में आपको दर्द और बुखार से गुजरना पड़ा होगा, परन्तु अब आप बहतर महसूस करेंगे, आप आराम करें और खुद को आने वाले समय के लिए तयार करें, जीवन शैली में कोई भी वदलाव स्वास्त विकार ला सकता है, आप मूड ठीक रखें तो आपक आपको शायद एक मुश्किल परिस्थिती में पाएंगे, जो की दूसरों के द्वारा पैदा की गई है, आपको अपनी समझ का उप्योग करते हुए इस परिस्थिती से बाहर निकलना होगा, सोच समझ कर कदम उठाते हुए अपने आपको बाहर निकालें, चौबिस दिसं कर दोस्तों के साथ बाहर निकलें और सामाजिक मेल जोल बढ़ाएं, आप हैरान होंगे क्योंकि आज रात आप किसी नए व्यक्ति से मिल सकते हैं, कम से कम कोई एक व्यक्ति आपको निहारेगा, अपनी अभिरुची को प्रकट करने में संकोच ना करें, आपके लिए कुछ बहुत ही रोचक घटना घटने वाली है, बेरोजगारों के लिए आज का दिन शुब समाचार ला सकता है, किसी विदेशी संस्थान से होने वाली सहयोग संधी से आएके स्रोत बढ़ने की संभावना है, प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए विद्यार्थियों को कड़ी मे पर चलने की आदत आपको सफलता दिलाएगी, भविश्य के लिए निवेश करने के लिए आपके सामने आज कई सारे विकल्ब खुले हैं, आप अपने स्टॉक ब्रोकर या स्टॉक दलाल के पास जाएं, उससे स्टॉक के निवेश में सलाह लें, अगर स्टॉक में न निव निवेश कर, मकान या प्रॉपर्टी में निवेश करना चाह रहे हैं, तो ये भी बढ़िया विकल्ब है, जो भी हो आज का दिन अच्छा है, जहां निवेश करेंगे लाब ही होगा, भविश्य के बारे में आज ही सोचिए, देखिए कल से ही मुनाफा सामने दिखेगा, आज आप अच्छा महसूस करेंगे, इससे आपको काफी दिनों के बाद राहत की सास मिलेगी, आज आपको उस व्यायाम पर ध्यान देना होगा, जो आपकी मास पेशियों को मजबूत बनाए, ध्यान रहे, अपनी मास पेशियों पर ज्यादा दबाव ना दें